आज का एक वीडियो स्पिकिंग इंगलीज के लिए बहुत ही मतपूर होने वाला है क्योंकि आज किस वीडियो में आपको IC25 Daily Uses English Sentences in Hindi के बारें बताने वाले हैं जिनकी मदद से लगबग आप अपनी आधी स्पिकिंग इंगलीज को मुठी में कर सकते हैं जिहां आपने से सुना आपने एक्सर देखा होगा कि कई sentences ऐसे होते हैं जिनको देखका लगता है कि इसमें grammar का shading सूपियो किया गया है लेकिन वही पर आपको कई सारे ऐसे भी sentences देखनों को मिलते हैं जिनके अंदर बहुत सारी confusion पैदा करते हैं और आपको ऐसे small sentences को देखका लगता है कि इसमें तो grammar का बिल्कुल भी use नहीं किया गया है या फिर एक ऐसे हो सकता है लेकिन उस sentences को वैसे ही बोला जाता है क्योंकि English बोलने वाले लोग भी उसी तरह बोलते हैं इस तरह से आपको समझ में आ गया होगा कि ऐसे sentences को बोलने के लिए English grammar की आओ सकता नहीं पड़ती है तो चलिए को sentences put up करते हैं 351 है पापा से पूछो, ask your पापा 352 है पेट भर गया क्या, are you full 353 है अपने दाथ अच्छे से साप करो, brush your teeth properly 354 है कुला कर लो, rinse your mouth 355 है मेरे पास आओ, come to me 356 है अपने पापा के पास आओ, go to your papa 357 है इसको खोड़ मत देना, don't lose it 358 है इसको तोड़ मत देना, don't break it 359 है नाक में उंगली मत दालो, don't put a finger in your nose 360 है अपनी नाके साप करो, blow your nose 361 है चेकते समय अपनी नाक ढख लो, cover your nose while sninging 362 है आपको वास रूम जाना है, do you want to go to the वास रूम 363 है चलो बाहर घूमने चलते हैं, let's go outside 364 है सरारती मत बनो, don't be naughty 365 है मुझे तंग मत करो, don't disturb me 366 है आप मेरी बात नहीं मानते, you don't listen to me 367 है क्या आपने अपने हाथ दोए, did you wash your hands 368 है इसको उठाओ और कुड़ादान में डालो, pick it up and flow in the dust bin 369 है सई धंग से रखना, out them in the order 378 है अपना हमवर्क खत्म करो, finish your homework 371 है इसे हाथ मत लगाओ, don't touch it 372 है पेज मत फाड़ो, don't tear the page 373 है अपने जूते की फीता बादो, tie your sword laces 374 है टीवी देखना बंद करो, stop watching TV 375 है मोवाइल में गेम खेलना बंद करो, stop playing game on the mobile So friends, 1-25 daily uses English, Hindi sentences ते जिनको मैंने आपको बता दिया और आप हमेशा try करेंगे, प्रयाज करेंगे जबी आपने friends circle में है, class में है, coaching में है, tuition में है Even आप अपने family में हैं फिर भी आप try करने की कोशिस किजीगा क्योंकि English जो हता न, एक language होता है, और जो language होता है, वो हमेशा practice करने से जाता है तो आप हमेशा group discussion कीजिएगा, जबी भी आपके पास में time है तो 20 मिनट, 10 मिनट अपने दोस्तों के साथ में gd कर सकते हैं तो 20 मिनट आपको English बोलना धीरे धीरे आ जायेगा खत्तम बाइबाइ, टाटा, गुडबाइ, गया